नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे square root निकालना, क्योंकि बच्चों को इसके अंदर बहुत दिक्कत होती है और आज इस वीडियो के बाद आपकी वो दिक्कत दूर हो जाएगी। ठीक है, जब भी हमें square root निकालना तो आपको सबसे पहले एक चीज याद रखनी है कि एक से दस तक जितने भी number होते हैं उनका अगर आप स्क्वायर निकालोगे तो इन सबकी यूनिट डिजिट अगर देखोगे ना आप यूनिट डिजिट, तो यूनिट डिजिट के अंदर कहीं पर भी टू थ्री सेवन एट नहीं आ रहा, याद रखना टू थ्री सेवन एट नहीं आ रहा। ठीक है, अब देखो अगर आपकी यूनिट डिजिट जिसका square root निकाल रहे हो अगर उसकी यूनिट डिजिट पे आपको वन मिलेगा तो उसका जो number आएगा square root निकलने के बाद उसकी यूनिट डिजिट पे वन या नाइन होगा। समझ नहीं आया मैंने क्या बोला? इसको देखो, अगर यूनिट डिजिट पे सिक्स होगा जिसका square root निकालना है तो जो number निकल के आएगा उसकी यूनिट डिजिट पे आपको फोर या सिक्स मिलेगा। कैसे? देखो मान लो सिक्सटीन का square root निकाल रहा हूं मैं, ठीक है, या थर्टी सिक्स का निकाल रहा हूं, तो इसकी यूनिट डिजिट पे क्या है देखो सिक्स है, सिक्स है, फोर की भी और सिक्स की भी, तो इसका अगर आप square root निकालोगे तो उसकी यूनिट डिजिट पे फोर मिलेगा या सिक्स मिलेगा। समझ आया? ठीक है, जैसे मान लो अब हम क्वेश्चन करते हैं, चलो इसको देखो जीरो फोर, लास्ट में क्या है जीरो फोर मिल रहा है हमको यूनिट डिजिट पे। अगर जीरो फोर मिलता है यूनिट डिजिट पे तो यहाँ पर देखो फोर होता है तो आपको टू या एट में से कोई एक number मिलता है यूनिट डिजिट पे, तो इसका जो आंसर निकल के आएगा उसका जो है या तो टू आएगा पीछे या फिर एट आएगा पीछे। आगे की डिजिट निकालने के लिए क्या करेंगे हम, इससे ऐसा छोटा number देखेंगे ट्वेंटी सेवन से जो परफेक्ट स्क्वायर हो। ठीक है, ट्वेंटी सेवन से छोटा ऐसा परफेक्ट स्क्वायर ट्वेंटी फाइव है, तो ट्वेंटी फाइव किसका स्क्वायर है, पांच का, तो यहाँ पर पांच आ जाएगा। अब आपके पास या तो आंसर 58 होगा या 52 होगा, कैसे पता करेंगे? इससे छोटा स्क्वायर हमारा जो परफेक्ट स्क्वायर था 25 था, वो 5 का स्क्वायर था, 5 को मल्टीप्लाई करेंगे अगले number 6 से और आ जाएगा हमारे पास 30। ठीक है, अब इस 30 को हम कंपेयर करेंगे 27 से, अगर ये तीस सत्ताईस तीस से छोटा हुआ तो आंसर हमारा छोटा वाला हो जाएगा, अगर यहाँ पर जो number है वो तीस से बड़ा हो जाता तो बड़ा वाला number हो जाता। समझ आया? दूसरा एग्जांपल देखते हैं, वन वन कब आता है पीछे, अगर हमारे पीछे अब, number के पीछे वन है तो उसका square root जब निकालते हैं उसके पीछे क्या आता है, वन या नाइन आता है। यहाँ पे देख सकते हो आप वन या नाइन, अगर यूनिट डिजिट वन है तो number के जो यूनिट डिजिट आएगी उसकी वन या नाइन आएगी। चलो तो यहाँ पर या तो वन आएगा यूनिट प्लेस पे या फिर नाइन आएगा। समझ आया? अब जो आगे की टेंस प्लेस है इसके लिए क्या करेंगे हम, 98 से छोटा ऐसा number देखेंगे जो परफेक्ट स्क्वायर हो, तो 9 का स्क्वायर होता है 81, 10 का होता है 100, 10 इससे ज्यादा हो जाएगा 10 का स्क्वायर, तो इससे कम हो गया 9 का स्क्वायर 81, 9, तो 9 यहाँ पर आ जाएगा 91 या फिर 99। अब इन दोनों में से कौन सा होगा, 9 को अगले number से मल्टीप्लाई कर दो, 9 इंटू टेन नाइनटी। अब देखो 90 से छोट बड़ा है ये वाला number, तो आपका आंसर बड़ा वाला हो जाएगा। समझ आया, 99। इसी तरह से इसको देखते हैं, लास्ट में क्या है जीरो फोर है, इसका मतलब क्या है कि यूनिट डिजिट पे क्या आएगा आपके पास, या तो टू आएगा या फिर एट आएगा। ठीक है, आगे की डिजिट पता करने के लिए इससे छोटा ऐसा number देखो जिसका परफेक्ट, जो परफेक्ट स्क्वायर हो। ठीक है, 219 से छोटा परफेक्ट स्क्वायर होता है एक सौ छियानवे चौदह का स्क्वायर, क्योंकि 15 का 225 उससे ज्यादा हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर 14 आ जाएगा, 14 14। अब इन दोनों में से कौन सा आंसर होगा, इस 14 को मल्टीप्लाई कर दो 15 के साथ, तो 14 को 15 से मल्टीप्लाई करोगे 210 आएगा, और आप देखोगे कि 219 210 से बड़ा है, इसका मतलब बड़ा वाला आपका आंसर हो जाएगा 148। इसका आंसर आप मेरे को निकाल के कमेंट सेक्शन में बताएंगे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को फॉलो करना। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।